दोस्तों, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों, आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, Today Breaking News के रूप में। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दे ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों, आज की सबसे बड़ी खबर है,
दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों modi सरकार के पूर्ण बजट में आर्थिक आय वालों को भी मिल सकता है पांच लाख तक का छूट। जी हां दोस्तों, भारी बहुमत के साथ सत्ता में वापसी करने वाली narendra modi सरकार पूर्ण बजट में आयकर दाताओं को बड़ा तोहफा दे सकती है। मामले से जुड़े अधिकारियों का कहना है कि सौगात के तौर पर अंतिम बजट के लिए दिए गए अढ़ाई लाख तक का रिबेट सरकार आयकर छूट में बदल सकती है। इसके लिए अंतिम बजट में शामिल प्रस्तावना में संशोधन करना होगा। आयकर विभाग के एक अधिकारी ने कहा है कि अंतरिम बजट में जो आयकर छूट से जुड़ा प्रस्ताव आया था वह छूट नहीं बल्कि वो रिबेट था। इसका मतलब यह हुआ कि रिबेट सिर्फ उन्हीं आयकरदाताओं पर लागू होगा जिसके सालाना आय पांच लाख तक का रुपया है। यदि आयकरदाताओं की आमदनी पांच लाख से लेकर के दस लाख रुपए से ज्यादा है तो उनको आयकर छूट की प्रस्तावना सीमा ढाई लाख से ज्यादा की पूरी आमदनी पर टैक्स देना होगा, वो भी सेस और रिचार्ज के साथ। आपको बता दें कि हालांकि पांच वर्ष में ज्यादा रुपए आमदनी वाले आयकरदाताओं कई तरीके के निवेश के जरिए अपनी आमदनी को रिबेट के दायरे में ला सकते हैं। वित्त मंत्रालय से जुड़े एक अधिकारी का कहना है कि अंतरिम बजट में रिबेट को छूट में बदलने को लेकर के चर्चा शुरू हो चुकी है। फिलहाल नए वित्त मंत्री के नाम की घोषणा का इंतजार है, जिसके बाद इस दिशा में काम तेज हो जाएगा। अधिकारी का कहना है कि फैसला चाहे रिबेट का हो या फिर छूट का, उन्हें पूर्ण बजट प्रस्तावना में शामिल करना होगा, क्योंकि अंतरिम बजट का प्रस्ताव चालू वित्त वर्ष से ही पहली तिमाही तक ही मान्य होता है।
जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, कश्मीर घाटी में पांच महीने में इक्यानवे आतंकी ढेर, अब जैश की कमान संभालने के लिए कोई नहीं है तैयार। जी हाँ दोस्तों, कश्मीर घाटी में आतंक का सेना का प्रहार जारी है। इस साल अब तक सिर्फ पांच महीने में इक्यानवे आतंकियों को ढेर किया गया है। इसमें हिजबुल मुजाहिदीन, जैश ए मोहम्मद, लश्कर और अंसार, गजवत उल हिंद के तेरह टॉप कमांडर भी शामिल हैं। आतंक विरोधी इस अभियान को सफल बनाने हेतु पुलिस और सेना मानती है कि इस साल कश्मीर के आतंक की कमर टूट गई है। खास बात यह है कि पुलवामा हमले के बाद सेना के मुताबिक हालात यह है कि अब जैश के नेतृत्व को संभालने के लिए अब आगे कोई नहीं आ रहा है। सेना के पंद्रह कोर के जीसीओ लेफ्टिनेंट जनरल केजीएस ढिंगलो ने कहा कि पुलवामा के बाद इक्यानवे आतंकी मारे गए हैं, जिसमें से पच्चीस जैश के कमांडर हैं। असल में हमने जैश के लीडरशिप को निशाना बनाया है। अब घाटी में कोई भी जैश का नेतृत्व करने का सामना नहीं कर रहा है। सेना के साथ पुलिस भी यह मानती है कि इस साल हमने आतंकियों को कमर तोड़ दिया है। जैश और लश्कर को काफी नुकसान पहुंचा है। मारे जाने के साथ कई दर्जनों आतंकियों को पकड़ भी लिया गया है। साथ ही नए युवक को आतंक के रास्ते जाने के लिए भी उनको रोका गया है। आपको बता दें कि पुलिस के रिपोर्ट के मुताबिक आज कश्मीर में कोई भी जैश कमांडर सक्रिय नहीं है। दक्षिण और उत्तरी कश्मीर में सक्रिय कुछ जैश कमांडरों को कह सकते हैं कि जो रडार पर हैं। सुरक्षा विशेषज्ञों के कहा है कि हिज्ब और जैश, लश्कर और अंसार
हिंद के शीर्ष नेतृत्व के मौत के साथ स्थानीय आतंकवादी भर्ती के लिए एक कड़ी सेंध लगाई जा रही है। पुलिस अधिकारी ने कहा है कि इस साल 40 युवा विभिन्न आतंकवादियों रैंकों में शामिल हो गए हैं। अब यह आंकड़ा 2017 के बाद सबसे कम हुआ है। इस नई भर्ती में पाँच मारे गए, तीन पकड़े गए और चार वापस लौट आए। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, मैं ईरान को नुकसान के बारे में नहीं सोच रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका ईरान की सत्ता में परिवर्तन नहीं चाहता है। ट्रंप का यह बयान दोनों देशों के बीच बढ़ते तनाव और क्षेत्र में अमेरिका की तरफ़ से सेना की तैनाती के बाद आया है। जी न्यूज़ में छपी खबर के अनुसार जापान के दौरे पर पहुँचे ट्रंप ने टोक्यो में संवाददाताओं सम्मेलन में कहा है कि मैं ईरान के कोई नुकसान के बारे में नहीं जानता हूँ, वे महान लोग हैं। ईरान के पास उनके नेतृत्व के साथ महान देशों का अवसर मिला है। ट्रंप ने कहा है कि हम सत्ता परिवर्तन नहीं चाहते हैं। मैं यह स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि हम चाहते हैं कि कोई परमाणु समझौता न हो। उन्होंने कहा है कि मैं किसी भी तरह से ईरान को नुकसान पहुँचाने के बारे में नहीं सोच ईरान के साथ हुए अंतर्राष्ट्रीय परमाणु समझौते से बाहर निकलने और तेल उत्पादन देशों पर फिर से प्रतिबंध लगाने के ट्रंप के पिछले साल के फैसले के बाद ही दोनों देशों के बीच तनाव बढ़ गया। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, शपथ लेने से पहले ही एक्शन में मोदी सरकार बनाएँगे ये प्लान, जीएसटी के दायरे में आएगा पेट्रोल डीजल। जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर से सत्ता में वापसी पर पीएम मोदी पूरी तरीके से तैयार है। भले प्रधानमंत्री एक बार फिर से पीएम पद के लिए अभी तक शपथ नहीं लिया है, लेकिन उन्होंने देश को आगे बढ़ाने के एजेंडे पर काम शुरू कर दिया है। उन्होंने आने वाले सौ दिनों का पूरा प्लान तैयार करके रखा है। नीति आयोग सरकार के आर्थिक एजेंडा तैयार कर रहा है। इसमें निजी निवेश, कृषि उत्पाद और रोज़गार बढ़ाने का पर ज़ोर दिया गया है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार 31 मई को ही पीएमओ की पहली कैबिनेट बैठक होगी, यानी शपथ ग्रहण समारोह के साथ ही सरकार हरकत में आ जाएगी। नई मोदी सरकार की पहली प्राथमिकता होगी कि भारत को पांच ट्रिलियन डॉलर की आर्थिक व्यवस्था बनाए, जिसके तहत बुनियादी ढांचे के विकास के लिए 100 लाख करोड़ रुपए का खर्च का लक्ष्य रखा गया है। दूसरी कदम होगी कि मोदी सरकार किसानों को आगे बढ़ाने के लिए कृषि और ग्रामीण क्षेत्रों में 25 लाख करोड़ रुपए का देने वाली है, जिसमें से 2022 तक किसानों को आय दुगनी करने की घोषणा है। भारत को ग्लोबल स्टार्टअप हब बनाना जाना है। इसके अलावा सरकार जीएसटी के नियमों को और आसान बनाने पर काम करेगी, जिसके लिए मोदी सरकार फॉर्म जारी करेगी ताकि लोगों को परेशानी का सामना न करना पड़े। साथ ही वो टैक्स के नियमों को आसानी से समझ सके। आपको बता दें ही इतना ही नहीं, सौ दिनों के अंदर ही पेट्रोल डीजल को भी जीएसटी के दायरे में लाने का प्लान बना रही है। हो सकता है कि सौ दिनों के अंदर ही सरकार इस बात की घोषणा कर दे, क्योंकि अक्सर इस बात की मांग जनता और विपक्ष की तरफ़ से उठती रही है कि मोदी सरकार बिज़नेस पर काफी ध्यान दे रही है। खनन, रेलवे, भारत नेट और तेल या गैस क्षेत्र में सुविधाओं को भी बढ़ावा दे रहा है ताकि आने वाले दिनों में आर्थिक विकास को बढ़ावा मिल सके। आपको बता दें, बड़ी चुनौती होगी अर्थव्यवस्था की रफ्तार को बरकरार रखने की। राजीव कुमार कहते हैं कि उद्योग और एक्सपोर्ट पर ध्यान केंद्रित करने की जरूरत होगी, जो आगे चलकर के व्यापार के रूप में रोजगार के मौके पैदा करने में मदद करेगा।
टूरिज्म, एक्सपोर्ट और टेक्सटाइल क्षेत्र पर ध्यान दिया जा सकता है, जो भारी तादाद में नई नौकरियां पैदा करने का काम करेंगे। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, लोकसभा चुनाव में करारी हार के बाद कांग्रेस के सामने एक और संकट, नहीं बच पाएगी पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह के राज्यसभा सीट। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव में करारी हार झेलने के बाद कांग्रेस के मात्र बावन सांसद ही संसद पहुंचेंगे और उनको नेता विपक्ष पर भी दर्जा नहीं मिलेगा। rahul गांधी अध्यक्ष पद के इस्तीफा देने पर अड़े हुए हैं और अगर वह नहीं मानते हैं तो पार्टी की कमान कौन संभालेगा, यह सबसे बड़ा सवाल हुआ है। इसी बीच मध्य प्रदेश और कर्नाटक की राज्य सरकारों पर भी संकट मंडरा रहा है। कर्नाटक कांग्रेस के नेता के एन रंजना ने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी के शपथ लेते ही राज्य सरकार गिर जाएगी। वहीं मध्य प्रदेश में कमलनाथ सरकार को समर्थन दे रही बीएसपी के विधायक पर आरोप है कि बीजेपी अपने 50 करोड़ रुपए का ऑफर दे रही है। पार्टी अभी इस संकटों से जूझ रही है। उन्होंने आगे हरियाणा, महाराष्ट्र और झारखंड में विधानसभा चुनाव भी खड़े हैं। आपको बता दें कि कांग्रेस का अध्यक्ष जो भी बनेगा वह राज्यों में परस्त पड़े कांग्रेस कार्यकर्ताओं को फिर से जान फूंकने की बड़ी चुनौती होगी। दूसरी ओर कांग्रेस के सामने एक और बड़ा संकट आने वाला है। बीजेपी अगले साल तक राज्यसभा में पूर्ण बहुमत पालेगी। इसके बाद उनको अपने एजेंडे पर लागू करने पर कोई नहीं रोक पाएगा। फिलहाल एनडीए के पास राज्यसभा में 102 सदस्य हैं, जबकि कांग्रेस के नेतृत्व वाले संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन सप्रमक के साथ छियासठ और दोनों गठबंधनों को बाहर की पार्टियों के साथ छियासठ सदस्य हैं। एनडीए के खेमे में अगले साल नवंबर तक लगभग 18 सीटें और जुड़ जाएंगी। एनडीए को कुछ नामित निर्दलीय और असंबद्ध सांसदों का भी समर्थन मिल सकता है। आपको बता दें कि राज्यसभा की आधी संख्या 123 है और ऊपरी सदन में सदस्यों का चुनाव राज्यसभा के सदस्य ही करते हैं। आपको बता दें कि अगले साल नवंबर में उत्तर प्रदेश में खाली होने वाले राज्यसभा की 10 सीटों में से अधिकांश सीटें राज्यसभा जीतेगी। इसमें से 9 सीटें विपक्षी दलों के पास है। इसमें से 6 समाजवादी पार्टी के पास, 2 बहुजन समाजवादी और 1 कांग्रेस के पास है। उत्तर प्रदेश विधानसभा में भाजपा के 309 सदस्य हैं, सपा के 48 और बसपा के 19, कांग्रेस के 7 सदस्य हैं। आपको बता दें कि अगले साल इस भाजपा को असम, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उड़ीसा, हिमाचल प्रदेश के सीटें मिलेगी। भाजपा राजस्थान, बिहार, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में सीटें गंवाएगी। महाराष्ट्र और हरियाणा में विधानसभा चुनाव के परिणामों पर भी एनडीए की संख्या और बढ़ गई है।
दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, चीन के स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी हुआवे की वजह से टेंशन में है डोनाल्ड ट्रंप। जी हाँ दोस्तों, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की टेंशन बढ़ती जा रही है। चीन की दिग्गज टेलीकॉम कंपनी हुआवे के फाउंडर और सीईओ रेन जेगफोई ने ऐसे संकेत दिए हैं कि अमेरिका की तमाम कोशिशों के बावजूद यूरोप हुआवे को बैन नहीं करेगा। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने नेशनल इमरजेंसी घोषित करते हुए हुआवे के साथ किसी अमेरिकी कंपनी के कारोबार को रोकने पर पाबंदी लगा दी है। ट्रंप ने कहा है कि कोई भी कंपनी बिना सरकारी मंजूरी के हुआवे के साथ कोई डील नहीं करेगा।
अमेरिकी प्रतिबंध से हुआवे के 5G टेलीकॉम का कारोबार प्रभावित होगा। ट्रंप ने इस फैसले के बाद गूगल, क्वालकॉम और इटली जैसे कंपनियों को भी हुआवे के साथ अपने कारोबार रिश्ते खत्म करने को कह दिया है। अमेरिका चाहता है कि यूरोपीय देश भी हुआवे का पर प्रतिबंध लगाएं। हालांकि जेगफोई ने साफ कर दिया है कि यूरोपीय देश अमेरिका के रास्ते पर नहीं चलेंगे। कंपनी के सीईओ ने कहा है कि मुझे 10 डाउनिंग स्ट्रीट दोपहर की चाय पीने की आदत है। वे मुझसे पूछते हैं कि मैं कैसे पूरी दुनिया के साथ चल पाता हूं। मैं जवाब देता हूं कि दोपहर की चाय का असर है। जी हां दोस्तों, जेगफोई ने कहा है कि हम अलग-अलग देशों के नेताओं के साथ बात करते रहे हैं। उन्होंने मुझसे हाउंड्रिंग स्ट्रीट का दोपहर की चाय के बारे में बुलाया था और देश का अगला फायदा होगा कि मेरे खिलाफ अमेरिका का कैंपेन अगला पावरफुल नहीं है और सब उसकी बात मान रहे हैं।